आज हम पढ़ने जा रहे हैं auto transformer. यदि हम बात करें एक सिंपल ट्रांसफार्मर की तो उसमें कोर और primary winding and secondary winding होते हैं। ये हमारा प्राइमरी वाइंडिंग, ये secondary winding. But auto transformer जो होता है, इसमें एक ही वाइंडिंग होता है जिसमें हम प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग डिवाइड कर देते हैं। जैसे कि हम लोगों के पास एक कोर होता है और यहीं पे हम वाइंडिंग को प्रोवाइड करते हैं। ये मेरा प्राइमरी वाइंडिंग हो गया जिसमें हम वी वन सप्लाई दिए, एसी सप्लाई, और ये मेरा सेकेंडरी वाइंडिंग हो गया जिसे हम जहाँ पे हमको वी टू वोल्टेज मिल रहा है। ये मेरा एन वन है जो primary side number of turns है ट्रांसफार्मर के, और ये मेरा एन टू जो secondary side number of turns हैं ट्रांसफार्मर के। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं वी वन जो है applied voltage, applied voltage in transformer, N one number of turns in primary winding. वैसे ही हम एन टू भी लिख सकते हैं, number of turns in secondary winding. V two जो है मेरा आउटपुट वोल्टेज है, आउटपुट वोल्टेज। हम जितना सप्लाई वोल्टेज देते हैं ये मेरा आउटपुट में हमको जितना चाहे हम इसे इंक्रीज भी कर सकते हैं आउटपुट को, या डिक्रीज भी कर सकते हैं। तो एक इसका एडवांटेज क्या होगा, एडवांटेज की बात करें यदि हम कंपेयर करके वो कोर टाइप ट्रांसफार्मर से यदि हम कंपेयर करें जिसमें टू वाइंडिंग होते हैं, इसे कंपेयर करके जो auto transformer के एडवांटेज होते हैं हम लिख सकते हैं amount of copper required is less.
क्योंकि यहाँ पे कॉपर वायर की जो वाइंडिंग हुई है प्राइमरी में अलग है और सेकेंडरी में अलग है, यहाँ पे अधिक कॉपर वायर लगेंगे, बट यहाँ पे एक ही वाइंडिंग से हम इनपुट एंड आउटपुट कर लिए हैं, तो यहाँ पे जो कॉपर वायर की रिक्वायरमेंट होगी वो लेस होगी। तो हम ले सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं लेस कॉपर वायर। यहाँ पे जो कोर हम जो बनाए हैं, यहाँ पे इंसुलेशन की भी रिक्वायरमेंट जो होगी वो बहुत कम होगी। Amount of insulation is reduce, क्योंकि यहाँ पे जो कोर जो है हम लोगों के पास वो बहुत बड़ा है और यहाँ पे एक ही कोर है हम लोगों के पास। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं amount of insulation is reduces. Insulation का जो मात्रा है वो भी यहाँ पे कम लगेगा। या हम साइज की बात करें, size, weight, cost all reduces. Size भी, वेट भी और या कॉस्ट भी हम लोगों को यहाँ पे इस, इस transformer में कम लगेगा as compare to two winding transformer से यदि हम कंपेयर कर रहे हैं। या इसकी इफिशियंसी भी जो होगी वो मोर हम मिलेगी, अधिक मिलेगी इफिशियंसी इसकी। इफिशियंसी जो है मोर लिख सकते हैं यहाँ पे। Leakage reactance is less, leakage reactance जो है is less, क्योंकि यहाँ पे जो मैग्नेट जो है ये प्राइमरी टू सेकेंडरी फ्लो कर रहा है, बट यहाँ पे जो हमारे पास सेकेंडरी साइड में आ रहा है एक ही हम लोगों के पास कोर है, जो भी मैग्नेट बनेगा इसी में बनेगा। तो यहाँ पे जो लीकेज है वो बहुत कम होगा यदि हम कंपेयर करें टू वाइंडिंग से। तो जैसे कि इसका एडवांटेज है, वैसे इसका डिसएडवांटेज भी है। डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज की बात करें, जो हम लोगों के पास ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो होता है, जैसे कि हम के लेते हैं V, V two by V one equal to N two by N one, या हम इसे वन बाई ए भी लिख सकते हैं इन सबको। तो जो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो होता है वो कभी भी हम लोगों के पास 33.33% से अधिक होना चाहिए। यदि इससे कम है हम लोगों के पास ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो तो ये ट्रांसफार्मर फिजिबल नहीं है, वर्क करने लायक नहीं है ये ट्रांसफार्मर। तो जो हम लोगों के पास ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो होता है वो 33.33 से अधिक होना चाहिए। इसका यही डिसएडवांटेज है। यदि कम हो गया तो हम लोग इसे यूज़ नहीं कर सकते। अब हम बात करेंगे सीरीज एडिटिव। क्या करेंगे हम लोग, एक वाइंडिंग लेंगे, auto transformer की जो वाइंडिंग है, और इसमें हम we one voltage apply कर रहे हैं। मान लीजिए we one जो है 500 वोल्ट हम अप्लाई किए यहाँ पे, तो डॉट हम डॉट जो पॉइंट देंगे वहाँ पे हम पॉजिटिव टर्मिनल लेंगे। यहाँ भी हम लोग डॉट दिए तो यहाँ भी एक पॉजिटिव लेंगे, ये मेरा निगेटिव होगा, इसके ऊपर में हम लोगों के पास निगेटिव होगा। तो ये जो we to हम लोगों के पास मिलेगा 500 वोल्ट ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ तक हम डॉट से के बीच में हम देख रहे हैं तो यहाँ पे 500 वोल्ट मिलेगा। और हम बात करें यहाँ पे हम लोगों को कितना वोल्ट मिल रहा है, तो हम ले लेते हैं यहाँ पे 100 वोल्ट। तो ये पूरी बात करें यहाँ पे हम लोगों के पास यहाँ पे वोल्ट कितना वोल्टेज मिलेगा, तो यहाँ पे हम के वी एल लगा सकते हैं। यदि हम के वी एल लगाते हैं तो लिखेंगे 500 volt minus 100 plus voltage equal to zero. तो V equal to हम लोगों के पास क्या मिला, 600। यहाँ पे इनपुट से अधिक हम लोगों के पास मिला आउटपुट, क्योंकि यहाँ पे सीरीज एडिटिव देख रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे ऐड किए हैं। यदि हम बात करें सेकेंड की सीरीज सब्सट्रैक्टिव, तो फिर से हम क्या कर रहे हैं, एक वाइंडिंग ले लेते हैं और यहाँ पे हम इनपुट वोल्टेज ले लेते हैं we one. फिर यहाँ पे हम 500 वोल्ट अप्लाई किए। अब हम क्या कर रहे हैं, एक डॉट यहाँ पे ले लेते हैं, डॉट लिए हैं तो यहाँ पे हम पॉजिटिव साइन देंगे और एक डॉट यहाँ पे ले लेते हैं, यहाँ पे हम पॉजिटिव साइन देंगे। इसका जो आएगा यहाँ पे एक माइनस, एक इसके लिए माइनस। अब हम लोगों के पास यहाँ पे कितना वोल्ट मिलेगा, 500 वोल्ट ही मिलेगा इन दोनों के बीच में। और इन दोनों के बीच में हम ले लेते हैं फिर से वही 100 वोल्ट। अब हम बात करें यहाँ के वोल्टेज हम लोगों को कितना मिलेगा, टोटल वोल्टेज। तो फिर यहाँ पे हम के वी एल लगाएंगे। जब हम के वी एल लगाएंगे तो हम लोगों को क्या मिला, first 500 volt minus 100 volt plus V equal to zero, sorry minus यहाँ पे मिलेगा। तो हम लोगों को क्या मिला, V equal to 400। यहाँ पे सब्सट्रैक्टिव हुआ है, सीरीज सब्सट्रैक्टिव हम देखे हैं यहाँ पे auto transformer में कि हम लोगों के पास आउटपुट में कम वोल्टेज मिला इनपुट से यदि कंपेयर करें तो। यदि हम लोगों के पास auto transformer आ जाए लिखने के लिए तो हम लोग उसका फिगर कंपेयर करेंगे, फिगर को बनाएंगे और उस, उसके हर एक पॉइंट को शो करेंगे और यहाँ पे उसके एडवांटेज को हम पुट कर देंगे, लिखेंगे यहाँ पे कंपेयर करके टू वाइंडिंग से कंपेयर करके लिखेंगे। ओके, और हम series additive and series subtractive के बारे में भी शो कर देंगे। Thank you.